Hello friends, welcome to Foodies by Neha. आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ बप्पा का फेवरेट मोदक की रेसिपी। यहाँ मैंने मोदक ड्राई फ्रूट से बनाकर तैयार किए हैं। इसमें दूध, खोवा कुछ भी मैंने ऐड नहीं किया है और सिर्फ पंद्रह मिनट में बहुत ही आसान विधि से मैंने बनाकर तैयार किए हैं। देखिए, अंदर से मैंने इसमें ड्राई फ्रूट्स भरे हैं और इन्हें बनाना बहुत आसान है। आप सभी ने काजू कतली तो खाई होगी और सभी के फेवरेट है। बस उसी काजू कतली से आज हम मोदक बनाएंगे। तो आइए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने लिया है एक कप काजू। यहाँ मैंने होल काजू का यूज़ किया है, आप चाहे तो ब्रोकन वाले भी ले सकते हैं। यहाँ हमें काजू का एक पाउडर बनाना है। तो यहाँ मैंने मिक्सर जार लिया है और इसमें हम काजू को डाल देंगे। ध्यान रखें, काजू को जब भी आप ग्राइंड करें तो उसे पल्सेस में ग्राइंड करना है, आप कंटिन्यू ग्राइंड मत करें। इस तरह से पल्सेस में आप इसको करें, अदरवाइज़ क्या होगा, जो ऑयल है काजू का वो निकल जाएगा। तो यहाँ मैंने ग्राइंड कर लिया, देख सकते हैं बढ़िया से पाउडर बन के तैयार है। छन्नी ले लें और इसमें हम डालेंगे काजू के पाउडर को और इसको छान लेंगे अच्छे से, जिससे कि एक फाइन सा पाउडर बन के तैयार हो। अगर मोटे वाले पार्ट्स बच जाते हैं तो आप उन्हें वापस ग्राइंड करके छान लें। साथ ही साथ मैं ऐड करूंगी एक चौथाई कप मिल्क पाउडर। ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है, अगर आप नहीं चाहते हैं तो आप इसके बिना भी इसको रेसिपी को बना सकते हैं। तो बस अभी मैं काजू के पाउडर को और मिल्क पाउडर को मिला दूंगी अच्छी तरीके से। देखिए कितना बढ़िया पाउडर बन के रेडी हुआ है। आइए अब हम इसको कुक करेंगे। यहाँ मैंने लिया एक पैन, इसमें मैं डालूंगी एक कप शक्कर, साथ ही साथ ऐड करेंगे एक चौथाई कप पानी। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक कि चाशनी अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाए। तो यहाँ मैंने फ्लेम को ऑन कर दिया है और फ्लेम को मीडियम हाई किया है। ध्यान रखिए फ्रेंड, हमें यहाँ एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है। जस्ट हमें शुगर को तब तक पकाना है जब तक कि अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाती है। देखिए शुगर मेल्ट हो गई है और बस इसी स्टेज पर हमने जो काजू का पाउडर बनाया था उसको हम डाल देंगे। अब हम काजू के पाउडर को और शुगर को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। फिर इसे बनाना बहुत ईजी है, बस कुछ थोड़े से टिप्स का ध्यान रखेंगे। काजू कतली वाले मोदक आप आसानी से घर पे बना सकते हैं। यहाँ देखिए ये बहुत पतला है, अभी हमें इसको गाढ़ा करना है फ्रेंड, जब तक ये डो की कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाता है। तो देखिए अभी थोड़ा सा और गाढ़ा हो गया है। इसे हमें कंटिन्यू स्टर करना है फ्रेंड और स्लो फ्लेम पर हमें इसे पकाना है। अगर आप इसको हाई फ्लेम पर पकाएंगे काजू का पेस्ट जल सकता है। तो अभी यहाँ मैं ऐड करूँगी एक चम्मच देसी घी। इससे क्या होगा ना फ्रेंड, हमारी जो पेस्ट है उसको काफ़ी अच्छा स्मूथ टेक्सचर मिलेगा और थोड़ा सा शाइन भी आएगी। घी को भी अच्छी तरह से हम पेस्ट के साथ मिक्स करके पकाएंगे। इसे पकाने में फ्रेंड सात से आठ मिनट का समय लग सकता है। यहाँ पेस्ट गाढ़ा हो चुका है, मैं थोड़ा सा टेस्ट करूंगी तो देखिए थोड़ा सा साइड से इस तरह से ले लें, काफ़ी गर्म होता है तो थोड़ा संभल के करें। दोनों फिंगर के बीच में रख के आप इसको रोल करें, थोड़े से पार्ट को देखिए बॉल जैसा बन रहा है। तो यहाँ पे हमारा जो पेस्ट है वो तैयार हो गया है। तो आप इस तरह से टेस्ट कर सकते हैं। यहाँ मैं फ्लेम को ऑफ कर दूंगी। आप देख भी सकते हैं कि जो पेस्ट है उसने साइड छोड़ना स्टार्ट कर दिए हैं। और यहाँ पे मैं ऑफ करके फ्लेम को दो मिनट इस तरह से कंटिन्यू चलाऊंगी, जिससे कि जो हमारा पेस्ट है वो थोड़ा सा ठंडा हो जाए। अभी मैं ये पेस्ट को एक प्लेट में निकालूंगी जिससे पेस्ट थोड़ा जल्दी से ठंडा हो जाए। तो ठंडा होने में सिर्फ पाँच मिनट ही लगेगा फ्रेंड। आप इसको ज़्यादा कुक ना करें, अदरवाइज जब मोदक बनाएंगे तो वो क्रैक भी हो सकते हैं। तो बस इसको स्मूथ पेस्ट बनने लगे, बस उतने में ही हम इसको फ्लेम ऑफ करके एक प्लेट में खाली कर लेंगे। और जो स्पैचुला में लगा है हम स्पून की हेल्प से निकाल लेंगे।
तो मैंने देखिए पेस्ट को अच्छे से फैला दिया है। इसको ठंडे होने में सिर्फ पाँच मिनट ही लगेंगे फ्रेंड। देखिए पाँच मिनट हो गए हैं और हमारा जो पेस्ट है, तो यहाँ पेस्ट हल्का सा गर्म है, बहुत ठंडा नहीं हुआ है। बस इसी स्टेज पे हम इसे हाथ से इस तरह से मसल लेंगे देखिए, और इसके छोटे छोटे से पार्ट्स बनाएंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता रही हूँ, यहाँ मेरे पास है मोल्ड। तो यहाँ ये जो मोल्ड बहुत ईजिली मार्केट मिलते हैं, इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। तो बस मोल्ड को इस तरह से ले लें, थोड़ा सा देसी घी इसमें इस तरह से ग्रीस कर दें। साथ ही साथ मैंने थोड़े बादाम और पिस्ते को इस तरह से बारीक चॉप कर लिया था, जिसकी हम फिलिंग करेंगे। और इस तरह से एक पार्ट ले लें बड़ा सा और इसको हम एकदम लड्डू से बना लेंगे और मोल्ड के एक साइड में हम इसको अच्छे से फ्रेम कर देंगे। अच्छे से दबा दबा के ही भरें इसको फ्रेंड, अदरवाइज शेप अच्छा नहीं आएगा। और दूसरे साइड भी मैं इसी तरह से सेम प्रोसेस से इसको दबा दबा के अच्छे तरीके से भर दूंगी। अगर आपको काजू का पेस्ट थोड़ा टाइट लगे तो आप एक चम्मच दूध डाल के अच्छे से मिक्स कर लें, तो आपका पेस्ट स्मूथ हो जाएगा। और अब हम फिलिंग के लिए बीच में इसमें ड्राई फ्रूट्स को भी ऐड करेंगे। अगर आप ड्राई फ्रूट यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो प्लेन भी बना लें। अगर आप चाहें तो थोड़े से काजू के पेस्ट में आप थोड़ा सा कलर यूज़ कर लें, रेड कलर, और उसकी फिलिंग भी आप डाल सकते हैं, वो भी काफ़ी सुंदर दिखता है। और यहाँ मैंने फ्रेम को बंद कर दिया है। जैसे देखिए थोड़ा सा हॉलो है, तो बस यहाँ पे मैं थोड़ा सा और काजू का पेस्ट डाल के इसको अच्छी तरीके से दबा दबा के फिल कर दूंगी। और जो एक्स्ट्रा पार्ट है फ्रेम में, सारा मोल्ड का मैं निकाल दूंगी, देखिए इस तरीके से। और इसको बहुत ज़ोर से प्रेस करना है फ्रेंड, और बाद में हम इसको ओपन करेंगे। तो बहुत आहिस्ता से ओपन करेंगे, बहुत ही हल्के हाथों से हम इसको निकालेंगे, अदरवाइज जो शेप है वो गड़बड़ हो सकता है। तो देखिए बढ़िया सुंदर सा मोदक बन के तैयार है। इस तरह से मैं बाकी सारे मोदक बनाकर तैयार कर लूँगी। यहाँ देखिए सारे मोदक बन गए हैं। और अब मैं आपको बताऊंगी अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो आप कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ मेरे पास एक फोक है और एक टूथपिक है और ये हमारा काजू का पेस्ट, इसको हाथ में लेंगे। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट है ये अभी भी। थोड़ा सा घी मैंने इस तरह हाथ पे लगा लिया है और इसका हम एक बॉल जैसा बनाएंगे। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर साइड पे इसको हल्का सा प्रेस करेंगे, देखिए इस तरीके से पिरामिड जैसा, और बस टूथपिक से लेके हम इस तरह से इसमें एक डिज़ाइन दे देंगे। तो बस इसी तरह से दिखते हैं ना मोदक। और ये मोदक तो मैं बोली उससे भी ज़्यादा सुंदर दिख रहे हैं, देखिए छोटे छोटे से बन के तैयार हैं। तो आप इसकी साइज अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कम या बड़ी कर सकते हैं। तो अगेन मैंने एक छोटा सा पीस लिया है और सेम उसको मोदक का हाथ से शेप दे दिया है। फोक ले लें या कांटा, इस तरह से उसको हल्का सा प्रेस करें। देखिए बहुत ज़्यादा नहीं दबाना है, बस थोड़ा सा। देखिए कितना सुंदर सा मोदक बनके तैयार है। बिना मोल्ड के भी घर पर आप आसानी से मोदक बना सकते हैं। ये रेसिपी बनाना बहुत आसान है फ्रेंड, आप इसको ज़रूर बना के इस बार प्रसाद में भगवान को लगाएं। तो यहाँ मेरे पास चांदी का वर्क है, जिसको मैं इस तरह देखिए मेरे पास टूथपिक है तो मैं इसी से लगा रही हूँ। आप इसको नाइफ से लगाएं, हाथ से डायरेक्ट टच ना करें। और देखिए बढ़िया सुंदर से मोदक बनके तैयार है। साथ ही साथ मैं थोड़े से इस पर केसर के धागे भी रख देती हूँ। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड, आपको ये बहुत पसंद आएगी। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। मिलती हूँ बहुत जल्द एक नए वीडियो के साथ। Till then bye bye.